Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो मैं टॉपिक कवर करने जा रहा हूं उसका नाम है water transport, its merits and demerits. बहुत ही आसान सा टॉपिक है, स्कोरिंग सा टॉपिक है, कुछ ही मिनट्स में आपको ये टॉपिक याद हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं शुरुआत से। सबसे पहले what is water transport. Water transport हम किसे कहते हैं? तो सबसे पहले हम देखेंगे introduction of water transport. Water transport refers to movement of goods and passengers on waterways by using various means like boats, steamers, launches, ships, etc. Water transport किसे कहते हैं? जब हम गुड्स और पैसेंजर्स को मूव करते हैं ऑन वाटरवेज बाय यूजिंग अलग-अलग मीन्स का हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बोट का इस्तेमाल कर सकते हैं, स्टीमर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, लॉन्चेस का इस्तेमाल कर सकते हैं, शिप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, या कुछ और भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। पॉइंट नंबर टू इंट्रोडक्शन का अगर हम बात करें तो goods and passengers, passengers are carried to different places both within as well as outside the country. यानी आप अपने ही देश में भी मूव कर सकते हो, प्लस अगर आपको बाहर जाना हो ये देश से दूसरे देश में तो आप वहाँ, यहाँ से वहाँ भी जा सकते हो। तो ये दोनों में हेल्प करता है, चाहे वो डोमेस्टिक ट्रेड हो या फिर वो इंटरनेशनल ट्रेड हो, दोनों में इसका बहुत बड़ा रोल है। When the goods and passengers move within the When goods and passengers move inside the country या within the country, it is known as inland water transport. अपने ही देश में अगर गुड्स और पैसेंजर्स मूव किए जा रहे हैं from one place to another, तो उसको हमने नाम दे दिया इनलैंड water transport. ये एक मार्क का ऑब्जेक्टिव आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, उसको याद कर लेना है बहुत अच्छे से। चलिए नेक्स्ट पॉइंट अभी हम देखते हैं, when different means of transport are used to carry goods and passengers on the ocean और sea route, it is known as ocean transport और सी transport. जब हम महासागर का इस्तेमाल करते हैं, ओशियन रूट का इस्तेमाल करते हैं या सी रूट का हम इस्तेमाल करते हैं गुड्स एंड पैसेंजर्स को मूव करने के लिए, तो उसको हमने नाम दे दिया ओशियन transport भी कह सकते हैं, सी transport भी आप उसे कह सकते हैं। Ministry of shipping looks after the development of ocean transport throughout the country. अब इसका मेंटेनेंस डेवलपमेंट कौन देखता है, संस्था का नाम क्या है? Ministry of shipping. India में संस्था का नाम क्या है? Ministry of shipping look after the development of ocean transport throughout the country. चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी देखेंगे हम इसके advantages. What are the advantages और Merits of water transport. अभी जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं तो येलो कलर का हाईलाइट किया हुआ है, ये जानबूझ के किया गया है ताकि आपको पॉइंट्स याद करने में आसानी हो। फॉर एग्जांपल पॉइंट नंबर वन कैसे याद करेंगे? इकोनॉमिकल। इकोनॉमिकल यानी चीप, ये सस्ता मोड ऑफ transport है, स्पेशली फॉर for heavy goods और you can say bulky goods. तो it is economical mode of transport, यानी ये चीपेस्ट मोड ऑफ transport है। जितने भी मोड ऑफ transport है, सबसे सस्ता मोड ऑफ transport किसको माना जाता है? Water transport को माना जाता है। और ये एक मार्क के लिए कई बार आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आपने एक एक करके मार्क्स को कैसे स्कोर करना है, इसके लिए आप थोड़ा भी ध्यान से अगर आप वीडियो को सुन रहे हो तो आपको ये बेनिफिट मिलेगा। Point number two is safe mode. ये सेफ मोड ऑफ transport है with respect to occurrence of accidents, यानी यहाँ पे एक्सीडेंट्स बहुत कम होते हैं as compare to other means of transport, तो इसके लिए इसको नाम दे दिया safe mode of transport. Point number three, it helps to promote international trade. अब ये बढ़ावा दे रहा है, प्रमोट कर रहा है, यानी ये बढ़ावा दे रहा है इंटरनेशनल ट्रेड। इस transport की वजह से इंटरनेशनल ट्रेड बहुत आसान हो गया, यानी हम आसानी से क्या कर सकते हैं, import and export of goods. Next point is no cost for construction, यानी यहाँ पे अब क्या होता है, रोड की बात करें या Rail transport की बात करें तो वहाँ पे कंस्ट्रक्शन में हमें खर्चा करना पड़ता है, ट्रैक्स बिछाने पड़ते हैं, रोड बनाने पड़ते हैं। तो यहाँ पे ऐसा कोई कॉस्ट नहीं है क्योंकि जो वाटरवेज है वो नेचुरली मेड है, तो there is no cost of there is no cost for constructing and maintaining of routes as most of them are naturally made. Next point is it offers more flexibility. Flexibility यानी चेंजेस। यहाँ पे हम रूट वगैरह आसानी से चेंज कर सकते हैं, टाइमिंग अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं as compare to rail transport. तो friends, these were the advantages of water transport. अभी हम सिक्के का दूसरा पहलू देखेंगे जिसको नाम दे दिया disadvantages of water transport. Point number one is no door to door service. याद करने का आसान तरीका, it does not provide door to door service. कोई भी water transport आपको आपके घर तक नहीं पहुंचाएगा, आपको बाकी मीन्स ऑफ transport की मदद लेनी पड़ेगी अपने घर तक पहुंचने के लिए। Point number two is adverse weather conditions, यानी it gets heavily affected by adverse यानी बैड वेदर कंडीशंस। समुंदर में अगर तूफान आया हुआ है तो उसका मौसम का इस पे असर हो सकता है, बहुत कम शिप्स चलने वाले हैं, तो it's affected by adverse weather conditions. And the point number three is that is slow. ये स्लो मूविंग transport है, ये सबसे स्लोएस्ट मोड ऑफ transport माना जाता है। कई बार एग्जाम में एक मार्क का ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है, स्लोएस्ट मोड ऑफ transport, तो सबसे स्लो मोड ऑफ transport किसको माना गया है? Water transport को माना गया है। सबसे सस्ता मोड ऑफ transport किसको माना गया है? Water transport को माना गया। तो एक एक मार्क के ऑब्जेक्टिव्स कई बार एग्जाम में आपको पूछे जाते हैं, तो इस तरह से आपने इसको याद कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इस टॉपिक के साथ साथ मैं आपके ऑब्जेक्टिव्स भी कवर कर रहा हूं ताकि बोर्ड एग्जाम में आपको स्कोर करने में आसानी हो। Point number four is more investment. यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कॉस्ट ज़्यादा है, शिप्स में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, पोर्ट बंदरगाह बनाने पड़ेंगे, शिप्स के मेंटेनेंस का खर्चा बहुत ज़्यादा है।
तो शिप्स पे खर्चा करना है, पोर्ट्स बनाने हैं, शिप के मेंटेनेंस का खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, तो उसमें हमारा इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, जो कि माइनस पॉइंट है, इसके लिए इसको कहाँ बताया गया, disadvantages. And last point is it is subject to perils of sea. Perils यानी डेंजर, समुंदर में कुछ भी हो सकता है, कल को शिप डूब सकती है, कई बार समुंदर में हुरिकेन्स यानी तूफान आता है, कई बार समुंदर में शिप में आग लग सकती है, शिप की टक्कर आइसबर्ग से हो सकती है, बेस्ट एग्जांपल टाइटैनिक। तो समुंदर में कुछ भी हो सकता है, जिसको हम बोलते हैं पेरिल्स ऑफ सी। पेरिल्स यानी डेंजर्स ऑफ सी, समुंदर में कुछ भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। उम्मीद करता हूं कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you all for your love and support.